मत्ती रचित सु समचाय, सात्वा अध्याय, दोश मत लगाओ, कि तुम पर भी दोश न लगाया जाए, क्योंकि जिस प्रकार तुम दोश लगाते हो, उसी प्रकार तुम पर भी दोश लगाया जाएगा, और जिस नाप से तुम नापते हो, उसी से तुमारे लिए भी नापा तु क्यों अपने भाई की आख के तिनकों को देखता है और अपनी आख का लटटा तुझे नहीं सूचता, और जब तेरी ही आख में लटटा है तो तू अपने भाई से क्यों कर कह सकता है कि ला मैं तेरी आख से तिनका निकाल दूँ। हे कप्ती, पहले अपनी आख में से लठा निकाल ले, तब तु अपने भाई की आख का तिन का भली भाती देख कर निकाल सकेगा, पवित्र वस्तु कुत्तों का न दो, और अपने मोती सुवरों के आगे मत डालो, ऐसा नहो कि वे उन्हें पाउं तले रौंदे और पलट कर त कार डाले, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूलो तो तुम पाओगे, खट-खटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा, क्योंकि जो कोई मांगता है उसे मिलता है, और जो ढूरता है वे पाता है, और जो खट-खटाता है उसके लिए खोला जाएगा, तुम में से ऐसा कौन मनुष्य है कि यदि उसका पुत्र उससे रोटी मांगे तो वह उसे पत्थर दे वह मचली मांगे तो उसे साप दे सो जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी वस्त में देना जानते हो तो तुम्हारा स्वर्गी पिता अपने मांगने वालों को अच्छी वस्त में क्यों न देगा इस कारण जो कुछ तुम चाहते हो कि मनुष्य तुमारे साथ करे तुम भी उनके साथ वैसा ही करो क्योंकि विवस्था और भविश्दक्ताओं की शिक्षा यही है सकेत फाटक से प्रवेश करो क्योंकि चौड़ा है वैफाटक और चाकल है वहमार्ग जो विनाश को पहुचाता है और भविश्दक्ताओं से साउधान रहो जो भेडों के भेश में तुम्हारे पास आते हैं, परंतु अंतर में फारने वाले भेडी हैं उनके फलों से तुम उन्हें पहचान लोगे, क्या जाडियों से अंगूर वा उट कटारों से अंजीर तोड़ते हैं इसी प्रकार हर एक अच्छा पेड अच्छा फ़ल लाता है और निकमा पेड बुरा फ़ल लाता है तुम उन्हें पहचान लोगे जो मुझ से हे प्रभु, हे प्रभु कहता है उन में से हर एक स्वर्गी राज में प्रवेशना करेगा परंतु वही जो मेरे स्वर्गी पिता की उच्छापट चलता है उस दिन भहु तेरे मुझसे कहेंगे, हे प्रभू, हे प्रभू, क्या हमने तेरे नाम से भविश्य द्वाणी नहीं की, और तेरे नाम से दुष्टात्मों को नहीं निकाला, और तेरे नाम से भहुत अचंबे के काम नहीं किये, तब मैं उनसे खुल कर कह दूँगा, कि मैंन तुमको कभी नहीं जाना, हे कुकर्म करने वालो मेरे पास से चले जाओ, इसलिए जो कोई मेरी ये बाते सुनकर उन्हें मानता है, वे उस बुद्धिमान मनुष की नाई ठहरेगा, जिसने अपना घर चटान पर बनाया, और मेह बरसा और बाले रही, और आंधिया चली, और उस घर पर टक्रे लगी, परंतु वे नहीं गिरा, क्योंकि उसकी नेव चटान पर डाली गए थी, परंतु जो कोई मेरी ये बाते सुनता है, और उन्हें पर नहीं चलता, वे उस निर्बुद्धिमानुष की नाई ठहरेगा, जिसने अपना घर बालू पर बनाया, और मेह पूशिये बाते कह चुका, तो ऐसा हुआ कि भीड उसके उपदेश से चकित हुई, क्योंकि वे उनके शास्त्रियों के समा नहीं, परंतु अधिकारी की नाई उन्हें उपदेश देता था।